यूट्यूब में टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैक लगाने सबको आते हैं लेकिन सब्टाइटल बनाने में सबसे अधिक्कते आती हैं और सब्टाइटल एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर आप डालते हैं अपने वीडियो में तो काफी अच्छा रिस्वांस आपको बलता है आज आपको यही बताऊंगा, इससे पहले भी दो वीडियो में बना चुका हूँ जिसमें मैंने सब्ली.com के बारे में बताया था और वीड.com के बारे में बताया था वो वीडियो भी आप चेक आउट कर सकते हैं देखे, आप में से कई सारे लोग इस बात की गंप्लेंट मुझसे करते हैं कि वीडियो जो बनाता हूँ, उसमें कुछ वेबसाइट में बताता हूँ वो कुछ समय के बाद प्रेड हो जाती है लेकिन उस चीज़ को मैं कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ क्योंकि शुरुबाती दौर जिस वेबसाइट का होता है उसमें जायता सर्विसेस आपको फ्री दी जाते हैं और वो फ्री इसलिए ही दी जाती है कि आप उसका सही से इस्तिबाल किया जाए चाहें आप सब्ली.com ले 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 चाहें आप वी.com ले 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 अभी उसमें 10 मिनट तक की वीडियो को आप अच्छे तरीके से बना सकते है कई सारी ट्रिक्स मौझूद होती है कुछ ट्रिक्स आपके साथ आज शेयर भी करूँगा तो वीडियो को आप अन तक देखेगा जिससे आप वो 10 मिनट या 20 मिनट जो भी आपको मिलते हैं उसको आप एक्स्टेंट भी कर सकते हैं उन ट्रिक्स के तरूँ और उसमें आपको अपने मेन इमेल एड्रेस का इस्तेमाल करने की ज़रुद भी नहीं है मैं हूँ अभिशेक आप देख रहे हैं टेक्टिंगल भटनागर यूटूब चैनल आज की वीडियो उन लोगों के लिए जो अपनी वीडियो को की रीच बढ़ाना चाहते हैं आगर उनकी वीडियो हिंदी में हैं वो इंग्लिश में सब्टाइटल लगाना चाहते हैं वो बंगाली, गुजराती या किसी भी रिजिनल लैंग्वज में लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो उन सब के लिए बहुत जादा इंपॉर्टन होने वाली है सब्टाइटल से आपकी SEO कम्प्लीट होती है, आपकी वीडियो आपकी कम्प्लीट होती है जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने इस वीडियो में भी सब्टाइटल अपना लगा रख है वीडियो अंतर देखेगा, साथ साथ चैनल पर नए है, पहली बार मुझे देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरू किजएगा, चैनल को सब्स्राइब और बेल आइकन को जरू प्रेस किजएगा साथ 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 से लेके कोई भी प्रावलम अगर आपको आती है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी आपको इन्स्टाग्राम की इडियो मिलेगी आप चाकर महापर मुझे से बात कर सकते है जाने चलते हैं लेप्टॉप की स्क्रेंड पर आपको मैं बताता हूं किस तरह से आपको कारे करना है तो अगर हम बात करें यूट्यूब हैल्प के बारे में अगर शुरुवात में इस वीडियो की यहां से करूँ कि YouTube भी आपको कहता है कि आप कुछ टूल्स का इस्तबाल करके अपने वीडियो को ट्रांसलेट जरूर क्या किजे ट्रांसलेट करने का फायते बहुत सारे हैं आप पूरे ब्लॉक पोस्ट को पढ़ सकते हैं ये लोग कुछ अपने तरह से कुछ थर्ड पाटी टूल्स की प्रवाइड कराते हैं हाला कि ये तूल्स काफी अच्छे हैं क्योंकि इनकी वेरिफाइट टूल्स हैं तो आप इनका भी इस्तबाल कर सकते हैं लेकिन ये सभी लगबग लगबग इसमें आपको पेड जो हैं वो मिलते हैं देखिए यह सभी YouTube के अपने एक तरीके से कहूं तूल्स हैं, इनको भी आप watch out कर सकते हैं, और काफी बढ़िया तरीके से आपको काम करके देदेते हैं, लेकिन यह काफी हर्तक काफी expensive हैं, लेकिन यह काफी accurate भी हैं इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा, लेकिन सब्टाइ आपको पता चल जाता है, कि आपकी जो चैनल है, उस चैनल पर कहां से लोग कितनी konferency languages देखते हैं, तो maximum मेरे इस चैनल पर 93% लोग हिंदी देखते हैं, उसके बात पंजाबी देखते हैं, इंग्लिश देखते हैं, अरबिक देखते हैं, जर्मन, स्पानिश और फिलिपिन box में छोड़ दूँगा, आप जो है, इससे आपको काफी फाइदा, जो होगा, साइट का नाम है, मैसरा.com, और इसमें आपको जाने के बाद, जब आप इसको पूरा कर लेंगे, तब आपको अपनी वीडियो यहाँ पर install करनी पड़ेगी, यानि कि upload आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी, जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैंने एक जो है, वीडियो जो है, मैंने लिया था, और इसको मैंने अब सब्टाइटल किया था, और इसमें प्राइसिंग वगएर अभी आपको देखने को मिलती है, बहुत ही रिजनेवल प्राइसिंग है इसकी, नाइन डॉलर पर मन्थ है जिसमें आप काफी हद तक जनरेट कर सकते हैं और एविन आप वाइस ओबर भी इसमें करवा सकते हैं बहुत अच्छा यह रहता है और आप इसको ट्राइब कर सकते हैं इंदे लॉंग रण अब अभी मेरे पास क्या है 22 मिनट मेरे पास बचे हुए हैं तो मतलब यह है कि जब आप पहली बार जिसको करते हैं तो आपको 22 मिनट बिलते हैं अब यहां पर एक वाश्चन आपके मन में आया होगा कि यार एक इमेल आइडी से हम रिस्टर करेंगे तो हमारे 22 मिनट तो खर इसका जो आपको मेल आइडी मिलती है उस से आप रिस्टर करो और जितनी बार आप रिस्टर करोगो अथनी बार आपको 22 मिनट जो हैं वो मिलते रहेंगे और इसका जो लिंक वगरा होता है वो आपके पास आता रहेगा तो यह एक ट्रिक है यह अगर आप समझ जाएंगे तो बहुत अच्छी चीज रहेगी, अब मैं आपको बना के दिखायता हूँ, सब्टाइटल कैसे बनता है, तो यहाँ पर आप न्यू सब्टाइटल पर जाएंगे, न्यू सब्टाइटल पर जाने के बाद, माई डिवाइस को सेलेक्ट करेंगे, माई सेलेक्ट करने के बाद, हमारे जो केमिटी शेल स्टुडियो की फाइल्स हैं, जैसे यह वाली फाइल है, इसको मैं हाँ पर अपलोड करूँगा, 17 MB की फाइल है, बहुत असानी के साथ यह अपलोड हो जाएगी, कोशिश किजएगा कि अगर पेड वर्जन ले पाएं, इसका तो जादा बेटर है, यह देखिए, अपलोड हमारी हो रही है, इतने आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे, तो मुझे अच्छा लगेगा, इसके बाद आप से यह पूछता है कि इंग्लिश में करनी है कि हिंदी में करनी है, तो मैं अभी आपको हिंदी इंडिया दे देता हूँ, इसमें बहुत सारी लेंग्वेजेज आपको देखने को में देंगी, जो आपके चैनल में काफी हथ तक आपको ग्रोव करनी की में हेल्प भी करेंगी, अगर आप चाहें, तो आप अनादर लेंग्विज में भी यहाई से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं चाहूँ, तो पंजाबी में यहाँ पर मैं दे सकता हूँ, यहाँ पर मैं सम्मिट करता हूँ, सम्मिट करने के बाद इसकी जो प्रोसेसिंग है, वो हमारी स्टार्ट हो जाएगी, तो मेरे 8 मिनिट पहले एक्जॉस हो चुके हैं, अभी 9 मिनिट हमारे और एक्जॉस हो जाएंगी, तो मेरे पास अब कम समय रहेगा इस चीज़ को आगेव करने के लिए, तो मैं नया अकाउंट बनाऊंगा और नया अकाउंट के हिसाब से फिर मैं काम करूँगा, तो यह एक बार हो जाएं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, इतने में वीडियो को पॉस्ट कर रहा हूँ, तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारी यह वाली वीडियो मैं ने अप्लोड की थी, वो सारा का सारा हमारे सामने यहाँ पर आ जाएगा, और मज़े की बात देखे, यहाँ पर आपको हिंदी और पंजाबी तौनों में यहाँ देखने को मिलेगा, अब बात आती है इसके अप्लोड करने की, तो यहाँ हम भी, सॉरी, माफ़ भी चाहूंगा, बीच में फोन आ गया था, अब और इसको अगर आपको डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर हम लोग यहाँ एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे, और यहाँ पर हम SRT फाइल को सीधर सीधर डाउनलोड यहाँ पर कर लेंगे, हम दोनो फाइल को डाउनलोड करेंगे यहांपर, पहली हम इसको कर लेते हैं, और इसके बाद हम लोग पनजाबी जो है हमारी उसको भी यहाँ पर हम रोग डाउनलोड कर लेंगे, यह देखी तोनों हमारी डाउनलोड होके आचुकी हैं, और हम यहां पर show folder में जाएंगे और show folder में जाने के बाद यहां से हम इनको extract करके रख लेंगे तो हमारी दोनों files पंजाबी और हिंदी वाली दोनों हमारी आ चुकी है अब हमारा काम आता है upload करने का जो की बहुत ही easy है इसमें आपको कही problem आनी नहीं चाहिए तो सबसे पहले हमारी क्या है हिंदी है तो यहां पर हम सब्टाइटल्स को यह औरिजिनली इंग्लिश लिया तो मैं यहां पर पहले add करूँगा हिंदी हिंदी add करने के बाद मैं add इसका title करूँगा यह बहुत ज़्यादा important चीज़ हो जाती है तो आप इसके लिए इस्तमाल कर सकते हैं google translate का भी तो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ पूरी process बहुत अराम से देखिए और जानने का प्रयास कीजिए यह देखिए मैं इसको copy कर रहा हूँ और मैं notepad में इसको रख लेता हूँ और इसके सारे जो captions है इसको मैं रख लेता हूँ क्योंकि हमें इन सब चीज़ों के दूबत पढ़ने वाली है क्योंकि हम अपनी ही वीडियो का एक रेप्लिका बना रहे हैं YouTube प्लेटफॉर्म पे ही जो YouTube हमें कहता है तो यहां हम क्या करेंगे यहां हम Google Translate को खोलेंगे अभी आपको एक तरीका और बताऊंगा वीडियो को छोड़के मत जाएगा क्योंकि यह वीडियो बहुत जादा आपके इंट्रस्ट की है और translate हम खोलते हैं और Google Translate में हम लोग जाते हैं detect language हमारी जो भी है उसके बाद हम इसको हिंदी में convert कर देते हैं यह देखिए और copy करते हैं copy करने के बाद अपने वीडियो के subtitles में आएंगे subtitles पर क्लिक करेंगे और यहां हम लोग दुबारा से add करेंगे हिंदी हिंदी पर क्लिक करेंगे और यहां पर title and description हमें add करना होता है तो यह हम title यहां पर देंगे इसके बारे में किसी ने कुछ बताया ही नहीं आस तक बड़ी interesting सी कहानी है लेकिन बड़ी जबरदस्त यह बात है कि कि इसी ने आस तक इस बारे में तफसील से जनकारी नहीं दिये और इसको फिर हम लोग जो हमारे links वगरा है उसको हम लोग same यहां पर रख देंगे जिससे हमारा same replica बन जाए और यहां से हम सीधा इसको publish करेंगे publish करने के बाद यहांपर subtitles को add करने की बात आएगी add करेंगे add करने के बाद upload फाइल पर जाएंगे और upload में हमसे यह पूछेगा कि timing के साथ करना है या without timing करना है तो आप timing के साथ करिए continue करिए continue करने के बाद आपको जहां download आपका folder है वहाँ जाए और यह लूशो ग्रिड मे हमारी सबसे पहले हिंदी की थी तो यहांपर continue कर दीजे यह देखिए हमारी आ चुकी है इसको publish कर दीजे and same चीज आपको पंजाबी के लिए भी करनी है उसके बाद मैं आपको जो है पताता हूँ कि किस तरह से आपको यह दिखता है actual work कैसे करता है वो भी मैं आपको दिखा पंजाबी को भी हम ले लेते हैं and same चीज हमें यहां पर भी करनी होगी and इसको यहां पर हम लोग जाकर पंजाबी सर्च करते हैं आप देखिएगा इसे आपकी जो रीच है वो काफी हद तक increase होगी और इसी तरह कि चीजे जो है मैं आपको बताता रहता हूँ जो बहुत हट के होती है यह देखिए और और मुझे सच सच बताइएगा कि आप लोग को इस वारे में जानकारी थी या नहीं थी यह कुछ ऐसा भी होता है उसके बाद आप पब्लिश कर दीजे पब्लिश करने के बाद आप add करिए upload फाइल करिए continue with timing पंजाबी SRT continue यह देखिए हमारी आ चुकी है पब्लिश कर दीजे तो हमारा दोनों चीजे एक्शली यह गरबड हो गई यहां पर इसको मैं यहां से डिलीट कर देता हूँ और हिंदी वाले में ही मुझे upload करनी थी मैं English में गलती से कर गया हूँ तो यहां से मैं हिंदी वाले को दुबारा से upload कर देता हूँ कई बाद जलबाजी में परी गलतियां हो जाती है continue करते हैं अगर आपको और भी ज्यादा languages में add करना है तो उसके लिए फिर आपको क्या करना होता है आपको इस website पर जाना होता है और अपनी जो अप्राइडेल है उसको आप यहां पर जिसे हिंदी में है तो यहां से आप upload कर सकते हैं और next आप कर सकते हैं next करने के बाद यह आपसे कुछ पूछेगा यह आप इनका verification का होता है आप इसको करने के बाद यह आपसे पूछेगा कि किस language में आपने translate करनी है आप suppose करो कि English में करनी है तो मैं यहां से English में भी कर सकता हूँ यहां से accept कर लिजे इनकी terms and conditions को और यह आपका English में जो है वो ब तो यह आपका यहां पर बनके आ जाता है बहुत असान है लेकिन बहुत impact होता है इसका channel पर आपके और बहुत तफसील से मैंने आपको यह चीज़ बताई है यह देखिए जह आपका बनके आ गया है लोशो ग्रिट के ओपर English में ठोड़ी बहुत दिक्कते आती है लेकिन ज इसको अब हम लोग चला के देखते हैं कि क्या हमारे subtitles काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो मैं आपर इसको इसकी आवास को mute कर देता हूं इससे कोई समस्या आपको पैदा ना हो और अगर हम यहां पर click करते हैं इसका add ज़रा बंद हो जाए तब मैं आपको बताता हूँ और हिंदी ओन करते हैं तो आप देख रहे हैं कि हिंदी के subtitles हमारे आने लग गए हैं और साथ साथ हमारे पंजाबी के भी आने लगए हैं इसके साथ साथ अगर आप देखें तो auto translate का भी option आ रहा है जिसको आप runtime पर English में कर सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छी चीज आपको द बिलता हूं आप से एक नए वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिएगा